राम राम, मैं गौरव कुमार आपका आप चैनल पर स्वागत करता हूं। हम बात करेंगे Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड के बारे में। Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड जब से IPO आया है तब से मेरी राय इसके बारे में क्या है वो तो मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, क्योंकि उसके लिए आपको या तो मेंबरशिप लेना होगा या फिर टेलीग्राम या फिर लाइव सेशन ज्वाइन करना होगा। यहाँ पे मैं केवल चार्ट एनालिसिस करूँगा। चार्ट एनालिसिस करके ये हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि अब क्या संभावनाएं हैं Hyundai मोटर इंडिया में चार्ट के आधार पे। बाकी डिटेल जो लोग जुड़े हैं हमसे वो लोग जानते हैं, वो लोग नहीं फंसे हैं हुंडई हुंडई में, ठीक है। तो चलते हैं इसके चार्ट पर। तब तक चैनल को आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें, बेल आइकन प्रेस कर दें, साथ साथ लाइव सेशन टेलीग्राम इत्यादि ज्वाइन कर लें। ये है हुंडई का बहुत छोटा सा चार्ट। भारत का सबसे बड़ा IPO था, सारे लोग जानते हैं, इसको बताने की कोई बहुत बड़ी ज़रूरत है नहीं। बहुत हो हल्ला मचा एकदम, ये कर देगा वो कर देगा ऐसे कर देगा वैसे कर देगा, ऐसा आकर के किया कि तब से भारतीय बाजार ही ले डूबा है पूरा। देखा जाए जब से हुंडई के IPO का हल्ला है तब से भारतीय बाजार को पता नहीं किसकी नज़र टाइप लग गई है, ठीक है। अभी क्या करना है क्या नहीं करना है, बिल्कुल हुंडई क्या शेयर से, सॉरी IPO निकलने वाला था मेरे मुंह से, हुंडई के शेयर से दूर रहिए एकदम, कुछ भी मत करिएगा अभी मेरे विचार से। आपका फाइनेंशियल एडवाइजर या आपका मन जो कहता है वो करिए, वो अलग बात है। मेरा विचार यही है कि बिल्कुल इसमें किसी भी प्रकार की कोई बाइंग नहीं है। हुंडई के शेयर में बाइंग आपको मिलेगी 1200 से 1500 के बीच। अब कुछ लोग कहेंगे अरे ये तो एकदम बेवकूफ़ बना रहे हैं। भैया आप इसे बेवकूफ़ बनाना कहें या जो भी कह लें, भाई सबके अध्ययन अध्ययन की बात अलग होती है, ठीक है। तो 1200 से 1500 के आसपास यदि आपको मिलता है तब तो ठीक है, नहीं तो बाई मत करिएगा। हाँ, ट्रेडिंग के लिहाज से आपको बाई करना है कि नहीं हम ट्रेड करेंगे इसमें, तो 1900 के बाद, 1900 के बाद एंट्री करिएगा, उसके पहले ट्रेडिंग के लिए भी इसमें घुसिएगा मत। बाकी आपका पैसा आपकी मर्जी। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, राम राम।